Hello traders and welcome to the studio. NCC को आज के दिन हम ट्रेड कर इधर लास्ट वन वीक से ज़्यादा का टाइम हो चुका है जब हमने किसी भी तरह की कोई अपडेट नहीं दी है। एक शॉर्ट वीडियो शायद आज से दो दिन पहले हमने अपलोड और उसके बाद से ये अपना सेकंड वीडियो है। एक अच्छा सेटअप लगा है। अभी जैसा हमने बताया था कि कुछ इश्यूज चल रहे हैं जिस वजह से कंसंट्रेट नहीं हो पा रहा है, बिल्कुल भी कंसंट्रेट नहीं हो पा रहा। कोशिश कर रहे हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने की, देखते हैं क्या होता है कैसा होता है। जो भी अपनी एनालिसिस है, हाँ आज के वीडियो में हम ये बात ज़रूर बोलेंगे कि जो भी हमारा ट्रेड एनालिसिस है आज की ये हंड्रेड परसेंट नहीं है, क्योंकि हम इससे बेहतर कर सकते हैं। कंसंट्रेट करना बहुत ज़रूरी है। बातें तो चलिए वो होती रहती हैं कि कंसंट्रेट ना हो पाओ तो ट्रेड एग्जीक्यूट ना करो, कुछ अगर प्रॉब्लम है तो ट्रेड एग्जीक्यूट ना करो, अगर कोई भी अगर आपके पास प्रॉब्लम है तो कोशिश करो उस कंडीशन में फिर ट्रेड अवॉइड करो। ये सब बोल दी जाती हैं लेकिन अवॉइड करना बड़ा मुश्किल होता है। काम भी है, काम भी करना है, सारी चीज़ें करनी भी है, उसके साथ साथ में सब कुछ देखना पड़ता है। नॉर्मल डेज के ट्रेड में और आज के ट्रेड, आज की डेट के ट्रेड्स में थोड़ा सा फ़र्क, बिकॉज अभी हमने जैसा बताया हंड्रेड परसेंट नहीं है ये हमारा, फिर भी कोशिश करें एक ठीक सा एक अच्छा सा ट्रेड हम अपने लिए एग्जीक्यूट करें। हालांकि देखिए इसके अंदर हमने जो अपने एग्जीक्यूशन किया है जस्ट इन कैंडल्स के पास में one zero zero point seven zero यहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है। एंड एक मिनट यहाँ से ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। पोज ओके सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है और एंट्री जो अपनी थी hundred one zero zero point seven zero, ये तो मार्किंग तो यही है, वन जीरो जीरो इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, one zero zero point seven zero यहाँ पर अपनी एंट्री है। सेम चीज़ को जब आप डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे, एक तो हंड्रेड रुपीज़ का एक राउंड नंबर है, वो भी ब्रेकआउट हुआ नीचे की तरफ, तो मुश्किल है प्राइस का अपसाइड की तरफ जाना। और इसके अलावा जब डे टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो प्राइस का ये एक रिट्रेसमेंट है। मेरे लिए जो एक सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल थी वो है ये वाली एट्थ मार्च की कैंडल का हाई। यहाँ पर वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। अब देखिए ये वाली जो अपनी ग्रीन कैंडल है ना, इस कैंडल के फॉर्म होने पर वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आई है। आप देख लीजिएगा पिछले कुछ ही सेशंस ऐसे रहे हैं कि जब इतनी ज़्यादा वॉल्यूम आई हो। अगर हम इस वाले सेशन को अवॉइड कर देते हैं, अगर हम इस कैंडल का हाई भी मार्क कर लेते हैं, क्योंकि लास्ट वॉल्यूम तो इसके अंदर आई, हम इसको मार्क कर लेते हैं। प्राइस ने क्या किया है, जब जब ब्रेकआउट करने की कोशिश की है इस कैंडल की, इसके अंदर वॉल्यूम्स नहीं आए हैं और प्राइस वापस से हमारी रेंज के अंदर चला गया है ना। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं देखने को मिल रहे हैं, एकदम ड्राई वॉल्यूम्स है यहाँ भी और यहाँ भी। बट ये वाली जो वॉल्यूम आई है इसने प्रीवियस कैंडल के हाई को पूरी तरह से ब्रेक कर दी। ब्रेक करने के बाद में इस कैंडल का अपना एक हाई लगा जहां से इसके अंदर स्टॉपिंग बन गई, रुक गया, फिर यहाँ से कंटिन्यू होने लगा प्राइस। बट फिर से देखिए प्राइस के अंदर वॉल्यूम्स नहीं आई हैं। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम आई, एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो गया, इस जगह पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए और प्राइस सस्टेन हुआ अपसाइड की। अगर यहाँ से प्राइस को सस्टेन होना है तो फिर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट चाहिए, बट प्राइस क्या कर रहा है कि अपसाइड की तरफ मूव दिखाने के बाद में छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म करने के बाद में वापस से प्राइस हमारी रेंज के अंदर आ गया। आई होप कि इतना बहुत सिंपल छोटी सी चीज़ है। अगर प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है तो इस कैंडल के हाई के ऊपर इसको निकल जाना चाहिए। और ये सेवन जीरो का प्राइस है, हम अगर एग्जैक्ट हाई मार्क करेंगे तो वो करीब करीब यहाँ आएगा, दस या पंद्रह पैसे ऊपर। यहाँ पर देखिए, क्योंकि एंट्री सेवन फाइव और सेवन जीरो पर। अब चलते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर, एक बार और इसको समझिए। प्राइस अगर स्ट्रॉन्ग है तो वो अप साइड की तरफ निकल जाए, जैसे कि यहाँ से रिजेक्शन आया, प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए। बट इस जगह पर आकर के मार्केट क्या करी, अपने सपोर्ट को ब्रेक कर रही है। तो क्या है शेर, ओ बाबू, हाँ गिर गया बाबू, ओले भाई खेल लो खेल लो खेल लो कर लो। अच्छा, अब यहाँ से जैसे रिजेक्शन आया है इसके अंदर, प्राइस को क्या मिला, यहाँ से सपोर्ट मिल गया, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। बट यहाँ तक मूव दिखाने के बाद में प्राइस वापस से मेरे सपोर्ट पर आता है। बट यहाँ तक मूव दिखाने के बाद में प्राइस अगेन मेरे सपोर्ट पर आता है। यहाँ से अगर ये स्ट्रांग है तो इसको ऊपर की तरफ जाना चाहिए, और अगर वीक है तो वापस से प्राइस हमारा हमारी रेंज के अंदर आ जाए, रेंज के अंदर आ जाए। बट रेंज के अंदर आने के बाद में जब इसने हमें कंफर्मेशंस दी, तो यहाँ पर हमने क्या किया, सिंपली ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। अब अगर ये स्ट्रांग नहीं है, अगर ये वीक है तो हमें प्रॉफिट मिल जाएगा, और अगर ये अपसाइड की तरफ भागता है तो फिर हमारा स्टॉप लॉस चला जाएगा। But probabilities are very high कि हाई वॉल्यूम के साथ अभी तक इस कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हो, प्राइस अपनी रेंज के अंदर ही ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है। सो दैट्स वाई हमने यहाँ पर अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया। अब इस कैंडल के हाई के पास में, मतलब एट्थ ऑफ मार्च की कैंडल के हाई के पास में लोअर टाइम फ्रेम पर किस तरह के फॉर्मेशंस और प्राइस एक्शंस बने, इसको देख लीजिए। प्राइस ने क्या किया है, इस जगह से, ये आज की स्टार्टिंग है, यहाँ से प्राइस एक स्विंग, ये हाई और मॉर्निंग के ये वाले स्विंग लग गए हमारी रेंज के पास में, है ना, और प्राइस के अंदर रिजेक्शन आ गया। अब अगर रिजेक्शन आया तो फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला जाए, ऊपर की तरफ नहीं गया, और प्राइस ने क्या किया, इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे आकर के क्लोजिंग कर दी, तोड़ दिया, मॉर्निंग का जो सपोर्ट था वो तोड़ दिया। यहाँ से ये कंफर्म हो गया कि इस जगह से हम लोग अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर अपने लिए एक लेवल निकालिए और उस डेली टाइम फ्रेम के पास में लोअर टाइम फ्रेम पर अपनी कंफर्मेशंस लीजिए वॉल्यूम्स के साथ में। इस जगह पर देखिए एकदम ड्राई वॉल्यूम्स है और प्राइस हमारा नीचे गिरा तो इसके अंदर कितनी वॉल्यूम्स आ रही। हमें इतना कॉन्फिडेंस है कि प्राइस भले ही हमारे एंट्री लेवल तक चला जाए, बट हमारे हायर टाइम फ्रेम के लेवल को, इस वाली Green Candle को या यहाँ तक ये नहीं जाने वाला। अब प्रीवियस डेज के कुछ स्ट्रक्चर्स को हम लोग देखेंगे, कॉन्टिन्यूएशंस भी बोलते हैं इसको, कि टेक्निकल लैंग्वेज में हम लोग drop based drop, drop based rally, rally based drop और रैली, रैली बेस्ड रैली, ये चार टर्म्स होते हैं, rally based rally, drop based rally. अब इसमें होता क्या है, एक रैली निकल के आती है, प्राइस ने एक सपोर्ट के बाद में, सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद में यहाँ से कॉन्टिन्यूएशंस दिखा है कि प्राइस कंटिन्यू गिर रहा है नीचे की तरफ, तो ये क्या कर रहा है, कोई भी आप एक काम करना कि जब प्राइस आपका डाउन में हो, यानी कि जब गिर रहा हो, वो ड्रॉप हो रहा हो, तो उसमें कुछ ग्रीन कैंडल्स होती हैं। अब आप देखो कि प्राइस जब जब अपनी ग्रीन कैंडल के नीचे की तरफ क्लोजिंग देता है, यानी कि ग्रीन कैंडल को एक अच्छी वॉल्यूम कंफर्मेशन के साथ ब्रेकआउट करेगा, तो वही उसका सपोर्ट बन जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये भी एक ग्रीन कैंडल बन गई। अब इसके बाद में फिर से ये वाली एक ग्रीन कैंडल, ये ग्रीन कैंडल कौन सी है, ये आज की ग्रीन कैंडल है। और ये वाली ग्रीन कैंडल कौन सी है, ये कल की। जैसे आप ये देख रहे हो 320 और ये है 325, ये सभी कल के लास्ट सेशन की ग्रीन कैंडल। ये जो ग्रीन कैंडल हमारी बन रही है, इसके नीचे ब्रेकआउट हमारा आज की मार्केट ने किया रेड कैंडल से। अब देखिए आज की कैंडल ने ब्रेकआउट कर दिया नीचे की तरफ, और ये कल के सेशंस की ग्रीन कैंडल है, मतलब कि ये सपोर्टिव पॉइंट्स हैं, इनका ब्रेकआउट हो गया नीचे की तरफ। और फिर से देखिए आज भी हमने एक ग्रीन कैंडल के फॉर्म होने का वेट किया और इस ग्रीन कैंडल के नीचे प्राइस ने क्लोजिंग कर दी। देख पा रहे हैं ना कितना ईजी है, ईजी इन द सेंस कि प्राइजेस के कुछ सपोर्ट्स निकाल लिए हमने कल के सेशन, दोनों तरफ की मार्किंग्स हैं ये। अब जितने इत्मीनान के साथ में, जितने आराम से हम लोग इसको एनालाइज कर रहे हैं, हम इसको रीड कर पा रहे हैं, एक एक कैंडल को पढ़ पा रहे हैं, अपना ट्रेड भी चल रहा है, टेन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट चल गया। स्टॉप लॉस एक बार देख लेते हैं, इसके अंदर जो स्टॉप लॉस अपना है रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। स्टॉप लॉस हमने पाँच हज़ार पाँच सौ क्वान्टिटी का एक सौ एक पॉइंट थ्री जीरो पर यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा हुआ है। जिस तरह से प्रॉफिट वगैरह चल रहा है, जैसे हम लोग रीडिंग कर ले रहे हैं, जितने इत्मीनान के साथ रीडिंग कर रहे हैं, आप जाओ ऑप्शन ट्रेड करने के लिए, आप कर नहीं सकते, लगाते रहो ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन बन रही है, वो फलाना लाइन बन रही है, ये डिम, कुछ कुछ नहीं होगा। आप ट्रेंड लाइन बनाओगे ब्रेक होगी, बनाओगे ब्रेक होगी, अरे ये गलत हो गया चलो हटाओ, अच्छा ये गलत हो गया ये हटाओ। दिन के बीस बीस ट्रेड लोग मारते हैं, बीस बीस ट्रेड, और किसी एक सिंगल ट्रेड में भी कॉन्फिडेंस नहीं है। अगर कॉन्फिडेंस है तो बीस, बीस की जगह आप एक ट्रेड मारोगे, लेकिन वही एक ट्रेड आपका कॉन्फिडेंस वाला ट्रेड होता है। मत करो इतने ज़्यादा ट्रेड, क्यों वहाँ पर आपको लॉस करने के लिए जाना। सभी कहते हैं, मानने को कोई तैयार नहीं है, आप करो लॉस, जाओ लॉस करो जाकर। Options is not bad thing, but अगर एक सही एनालिसिस किए बगैर आप उसके अंदर ट्रेड करते हो, एक समय से पहले आप जाकर के उसमें कूद पड़ते हो, किसी को देखा कि करोड़ों का प्रॉफिट है चलो करते हैं चल के ऑप्शंस करो जा करके, जब कैपिटल साफ हो जाए तो एक बार चैनल पर आकर के बस कमेंट कर देना कि yes you you are right बोल देना। ऐसा फिलहाल ऐसा कोई करने वाला नहीं है कि चैनल पर आकर कोई कमेंट करे, एक बात हम बोल रहे हैं तो इस चीज़ को समझो। इतने दिन हो गए हमें काम करते हुए, करीब हमें लग रहा है धीरे धीरे सात आठ साल हो चुके हैं, आठ साल नहीं लगभग सात साल हाँ हो चुके मोटे मोटे मान के चलें। जो लोग भी ऑप्शंस कर रहे हैं वो ऐसा नहीं कि रातों रात उठे बस उन्होंने ऑप्शन स्टार्ट कर दिया। ऑप्शंस सेगमेंट होता है, लेकिन ऑप्शंस को जब हम ट्रेड करने जा रहे हैं, डेरिवेटिव्स को, निफ्टी या बैंक निफ्टी को भी हम जब ट्रेड करने जा रहे हैं, तो ट्रेड करने के लिए सिस्टम्स लगते हैं, वो प्राइस एक्शन है।
अच्छा प्राइस एक्शन आप कोशिश करो सीखने की, एक बार हाथ में प्राइस एक्शन आ गया ना, फिर आप किसी सेगमेंट को ट्रेड करो, सब चलता है, इस तरह से काम होता है। तो नुकसान मत करो, आपके फ़ायदे के लिए ही हम ये बात बोल रहे हैं, हम तो कर रहे हैं, ये तो चल रहा है मेरा प्रॉफिट, हमें क्या ही क्या करना है। आप करो लॉस करो प्रॉफिट करो, आपका अपना है, हमारा उसमें क्या है। आप लाखों का लॉस, लाखों का प्रॉफिट करो, करोड़ों का प्रॉफिट करो, उसमें हमारा क्या है। उसी तरह से आप लॉस करो, हमारा क्या है उसके अंदर। लेकिन जो चीज़ हमने एनालाइज की है, जो हमने अपना एक्सपीरियंस किया हुआ है कि नहीं लॉस होगा, लॉस होगा, मैक्सिमम लोगों को लॉस, पहले पढ़ लो, समझ लो, देख लो, तब जाकर के शुरुआत करो, एक बेहतर माहौल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो कोई भी, ये बात हमने शुरू कहाँ से की थी, कोई भी ट्रेड जब आप करने जाओ तो मन शांत रहे, कोई भी ट्रेड आप करने जाओ तो मन शांत रहे, बिल्कुल इत्मीनान के साथ में काम करो, कोई हेडेक नहीं होनी चाहिए कि जल्दबाजी ये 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 कर ली, एक, एक, एक लॉट मारे, दो मारे, पाँच दस पंद्रह बीस कितने मारे कुछ पता नहीं है। तो बिल्कुल शांत मन के साथ में काम करो, हो जाएगा। ऑप्शन भी ट्रेड करो बट एक प्रॉपर एनालिसिस के साथ में रिस्क को मैनेज करते हुए काम करो। वन इस टू वन के साथ में अगर आप काम करो तो वो क्या है, वो वीडियो गेम है, वो और कुछ नहीं है, उससे कुछ हासिल नहीं होने वाला। आप पूरे हफ्ते प्रॉफिट करो, थर्सडे तक आप खूब प्रॉफिट करो, वन इस टू वन जो भी आपका है। अगर सिस्टम नहीं है, अगर आप उसके अंदर अपना, अपनी खुद की एनालिसिस नहीं लगा रहे हो, आप यकीन मानो फ्राइडे के सेशन में जितना प्रॉफिट आपने बनाया ना, सारा का सारा चला जाएगा, कुछ नहीं बचेगा आपके हाथ। इसलिए एक प्रोफेशनलिज्म लेकर के आओ, उस प्रोफेशनलिज्म के साथ में काम करो। बहुत ज़्यादा बातें हो गई हैं एंड आई होप कि सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आज की ग्रीन कैंडल है और जैसे प्राइस ने हमारी इस ग्रीन कैंडल के नीचे हमें कंफर्मेशन दी वॉल्यूम्स के साथ में, हमने यहाँ पर अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। ओके, चलिए मार्किंग्स को हम डिलीट करते हैं और अब एक फ्रेश मार्किंग करते हैं। फ्रेश मार्किंग का मतलब ये जो एंट्री हमने ली है, कॉपी 98.25, ये हमारा आज का टारगेट है। यहाँ तक प्राइस आएगा, चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 9300, 9900 के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। सो वेट करते हैं अपने टारगेट के लिए हम। ये इसका एक बेस लाइन, एक सपोर्ट लाइन है 98.25, यहाँ तक प्राइस चांसेस हमें लग रहे हैं कि आ सकते हैं यहाँ तक। तो जैसे प्राइस यहाँ पर आएगा हम चुपचाप बाहर निकल जाएंगे, वेट नहीं करेंगे बिल्कुल भी। जितना हमने अपना टारगेट डिसाइड किया था 98.30 या 25 के आसपास का जो टारगेट था, वहाँ तक प्राइस हमारा पहुँच गया। करंट कैंडल जो फॉर्म हो रही है एक बजकर पंद्रह मिनट की, इस कैंडल का जो लो लगा है 98.20 का है। मतलब कि जितने टारगेट्स हमने सोचे थे प्राइस वहाँ तक मूव किया, स्टॉप लॉस सेफ रहा हमारा लास्ट तक। और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है twelve thousand six hundred and fifty rupees का प्रॉफिट हमारा रनिंग है। अभी थर्टीन थाउजेंड हो गया, लीजिए, और भी हमको लग रहा है नीचे आया ये। हम्म। सो, अब यहाँ पर हम लोग अपने प्रॉफिट्स बुक करेंगे। सो ऑर्डर बुक में चलते हैं। ऑर्डर बुक में चल करके सबसे पहले तो स्टॉप लॉस को कैंसिल करेंगे, कैंसिल एंड पोजीशन बुक। 98.30 का प्राइस चल रहा है, 13,200 का प्रॉफिट है, तो 98.40 हो गया। हाँ, ये धीरे धीरे करके अभी सारी क्वान्टिटीज़ नहीं निकली हैं, रिफ्रेश करते हैं इसको। 5300 सिर्फ तीन सौ दस रुपये बुक हुए हैं। प्राइस अभी 98.45, पाँच पैसे ऊपर चला गया है, पाँच पैसे भी नीचे आना होगा। Okay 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 okay, सारी क्वान्टिटीज़ अपनी निकल चुकी हैं। Twelve thousand six hundred and fifty rupees का हमारा प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। ओवरऑल इसके अंदर जो अपनी पोजीशंस एग्जिट हुई 98.40, ठीक है, सही है, जिस पर जितने पर हमने लगाया था उतने पर ही हमें एग्जिट मिली है। सो 98.40 पोजीशन बुक 12,650 रुपीज़ का। सो यहाँ चलते हैं एंड ये हमारा ओवरऑल आज का ट्रेड था जो कि आर आर रेशियो के अकॉर्डिंग इनफ है, ठीक है, सही है। One is to four point two के आसपास का, वन इस टू फोर, लगभग लगभग उतना ही है। सो आई होप कि समझ में आओगा। बिल्कुल बहुत सिंपल सा सेशन था, बहुत सिंपल सा ट्रेड था, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं थे। एक हैवी वॉल्यूम कैंडल को हमने पकड़ लिया जिसका ब्रेकआउट अभी अभी हुआ है। जैसे कि ये कैंडल बन गई जिसकी वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है ना, इसने एक अच्छी खासी वॉल्यूम का ब्रेकआउट दिया। इस कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हो रहा है क्योंकि वॉल्यूम्स नहीं आ रही हैं उतनी, तो प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर से नीचे की साइड में गिर रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर से नीचे की दिशा में गिर रहा है, ऐसे ऐसे करके एक कैंडल बन गई वॉल्यूम के साथ में जिसने ब्रेकआउट दिखा दिया ऊपर की तरफ। हमने क्या किया, सिंपली इस कैंडल के हाई के पास से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो जब तक प्राइस ऊपर था तो ठीक था, वापस अगर प्राइस इस रेंज में आया है तो इसे गिरना क्यों है, जिस रेंज को ब्रेक करके ऊपर की तरफ गया। जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की तरफ आएगा हम यहाँ से अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेंगे, जो भी अपनी एनालिसिस है, डे टाइम फ्रेम की रीडिंग है, मार्किंग और रीडिंग दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, वो हमने यहाँ पर किया और अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। आई होप ये समझ में आया होगा, काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ओके, सो जितना हो सके शांत मन, शांत दिमाग के साथ, बिल्कुल एक प्रोफेशनलिज्म, हम बार बार बोलते हैं प्रोफेशनलिज्म, प्रोफेशनलिज्म का मतलब कि उसको हर चीज़ मालूम है, क्या हो सकता है, प्रोबेबिलिटीज़ किस तरफ हैं, तो बुरी से बुरी परिस्थिति के लिए वो तैयार रहे और उतना ही बुरा हो सकता है जितना कि आप सोचोगे। समझ रहे हैं ना, जितना बुरा सोचोगे इसका मतलब ये है कि मार्केट की लैंग्वेज में उतना ही लॉस हम बियर करेंगे जितना हम कर सकते हैं। हम क्यों, हमारी हमारी कैपेसिटी है तीन, तीन हज़ार रुपये का लॉस करने की एक दिन में, हम क्यों उसमें दस हज़ार और पंद्रह हज़ार रुपये का लॉस लेंगे। छोटी सी चीज़ है, इसको देखिएगा। और आज के वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए थैंक्स, गुड बाय। और TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग अगर चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.